आज हम बना रहे बिना तेल से बने खट्टा मीठा चटपटा Aam Ka Achar या chutney, जो आप रोटी के साथ खाओ या पराठा के साथ या ऐसे ही बहुत ही टेस्टी होता है। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं नंदना और आपका स्वागत है my homely lovely cooking में। तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो मैंने यहाँ 1 किलो आम ले लिया। आम को अच्छे से धो के सुखा के रखे। अब इसको छिलका छुड़ा के रख लेंगे। तो देखिए छिलका छुड़ाना तो हो गया है। एक एक करके आम लेंगे। अब इसको लंबा लंबा पीसेस में हम काटेंगे। बीज का जो बीजा है उसको फेंक देंगे, फिर लंबा लंबा पीसेस में काट के रखेंगे। बाकी आम को भी एक ही प्रोसेस से काट के रखेंगे। तो देखिए आम काटना तो हो गया है। अब chutney का मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं है। तो मसाले के अंदर मैं रखे 1/4 टीस्पून सौंफ, 1/4 टीस्पून जीरा, थोड़ा सा मेथी और 1/4 टीस्पून राई, काली वाला राई, और 3 सूखी मिर्च और 1 तेज़पत्ता। गैस का फ्लेम मीडियम में रख के कुछ देर मसाला को रोस्ट करना है। जैसे ही उसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए और उससे अच्छा खुशबू निकल आए, तब हम मसाला को थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे। तो ठंडा करने के लिए मैंने यहाँ एक प्लेट में रखे, थोड़ा सा जैसे ठंडा हो जाए इसका एक पाउडर बना के रखेंगे। अब चटनी बना लेते हैं। तो चटनी के लिए 1 कप चीनी डाले कढ़ाई में और हाफ कप पानी दिया। जैसे ही चटनी में उबल आ जाए तो एक टुकड़ा दालचीनी डाले, उससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। फिर कटे हुए आम को डालें। गैस का आँच इस टाइम एकदम तेज़ में रखें। कुछ देर चलाएंगे। जैसे ही उबल आ जाए थोड़ा सा हल्दी पाउडर दिया थोड़ा सा नमक, कुछ देर चलाएं। फिर गैस का आँच एकदम धीमा कर देंगे और धीमी आंच में ढक्कन लगा के जब तक आम पक ना जाए तब तक रखना है। तो 15-20 मिनट बाद देखिए आम अच्छे से गल गया है, chutney के साथ अच्छे से मिला है। फिर हम रोस्ट किया हुआ जो मसाला पहले करके रखे थे उसको डालें, अच्छे से मिलाएं। बहुत बढ़िया फ्लेवर आ रहा है इस टाइम। मसाला डालने के बाद और 5 मिनट रखेंगे तो बस आम का chutney बनके तैयार हो गया है। और ये आम का chutney बहुत ही टेस्टी होता है खाने में। इसमें धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बस 10 मिनट में बनके तैयार हो जाता है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। तो दोस्तों आप भी बनाइए। अगर मेरा वीडियो पसंद आए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।